फैसले को किस तरह से आने वाले वक्त में इसका इंप्लीमेंटेशन हो पाएगा। और सुप्रीम कोर्ट का फैसला वैसे तो मील का पत्थर है, लेकिन इस फैसले से जुड़े आर्थिक पहलुओं को देखते हुए फैसला किस तरह से लागू होगा, इन विषयों पर बात करने के लिए हमारे साथ।
कम से कम तीन हजार रुपये की नियमित इसका संदेश।
आयुष्मान भारत स्कीम के तहत EPFO के पेंशन होल्डर को फायदा देने के लिए लेबर मिनिस्ट्री इस पर चर्चा कर रही है।
EPFO ने पेंशन को लेकर एक बड़े बदलाव किए हैं। क्या है ये बदलाव और कैसे मिलेगा इसका आपको फायदा, पूरी डिटेल देखिए इस रिपोर्ट में।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। पेंशन धारकों, आपने EPS पेंशन को लेकर बहुत ही सही सुना। यहाँ पर पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर अच्छी अपडेट बताई जा रही है। सभी पेंशन धारक उनके लिए पेंशन की नई टेबल जारी हो चुकी है और आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। यहाँ से आप अपनी पेंशन कितनी मिलेगी वो देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपको पेंशन कितनी मिलेगी। तो यहाँ पर पेंशन धारक उनकी पेंशन को लेकर नई टेबल जारी हो चुकी है। नई टेबल के अनुसार आपको कितनी मिलेगी पेंशन। तो पेंशन धारकों को मिली बड़ी राहत, पेंशन भोगी ने खोला मोर्चा। दिल्ली हाईकोर्ट से हायर पेंशन की याचिका पर भी आप सभी के लिए बहुत बड़ी खबर आ चुकी है। तो EPS 95 पेंशन धारकों ने बहुत बड़ी यानी कि पेंशन धारकों ने यहाँ पर पहल किया है और EPFO के खिलाफ पेंशन भोगी ने खोला मोर्चा। दिल्ली हाईकोर्ट से हायर पेंशन के मुद्दे की जो याचिका थी उस पर बड़ी खबर सामने आ चुकी है। तो क्या हायर पेंशन का आपको फायदा मिलना शुरू होगा? और आपकी EPS पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर भी बहुत महत्वपूर्ण अपडेट आ चुके हैं। तो सारी अपडेट को जानेंगे वीडियो में विस्तार से। तो आखिर क्या EPFO ने यानी कि हायर पेंशन को लेकर नई जानकारी जो जारी की है उसके अनुसार आपको अब हायर पेंशन का फायदा कब मिलेगा, साथ ही EPS 95 पेंशन धारक उनकी मिनिमम पेंशन को कितना बढ़ा करके किया जाएगा, इस लिस्ट के अनुसार किन पेंशन धारकों को कितनी पेंशन मिलेगी, तो सारी डिटेल से जानकारी को जानेंगे कि लोकसभा से पेंशन को लेकर जारी हुआ नया चौंकाने वाला फैसला। अठहत्तर लाख पेंशन धारक उन सभी के लिए बहुत बड़ी अर्जेंट अपडेट होने वाली। तो अठहत्तर लाख पेंशन धारक है उन सभी की यही मांग बनी हुई कि सरकार मिनिमम पेंशन की राशि में जो एक हजार रुपये की वर्तमान में मिलती है उससे पेंशन धारक परेशान है, उन्हें का बेहतर पेंशन मिले। तो नया पेंशन जो पूरे देश में जल्द लागू हो सकता है। नए पेंशन को लेकर कर्मचारी काफी लंबे समय से मांग करे तो सरकार ने एक बार फिर से पेंशन धारकों के लिए रात भरी अपडेट जारी की है। अगर बात करें कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO ने यहाँ पर पेंशन धारकों की हायर पेंशन को लेकर क्या नया जवाब दिया है पेंशन को लेकर, उसके बारे में बात करेंगे। तो जो अठहत्तर लाख पेंशन धारक है उन सभी के लिए बहुत बड़ी अर्जेंट अपडेट होने वाली है। तो आप सभी पेंशन धारक अगर EPS के या फिर EPFO के सब्सक्राइबर है तो ये जानकारी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली। वीडियो बिल्कुल ही ध्यान से देखते रहिएगा। किन पेंशन धारकों को नौ हजार रुपये की पेंशन मिलेगी, किन पेंशन धारकों को सात हजार पाँच सौ रुपये की पेंशन मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी और कब से मिलेगी, तो इन तमाम महत्वपूर्ण मुद्दे जो कि आप सभी जानना चाहते हैं उनसे जुड़ी लेटेस्ट ताज़ा जानकारी को जानेंगे। तो वीडियो अंत तक ध्यान से देखते रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे ताकि आपको इस प्रकार की पेंशन से जुड़ी ताज़ा जानकारी सबसे पहले मिलेगी। तो यहाँ पर अठहत्तर लाख पेंशन धारक उन सभी के लिए बहुत बड़ी अच्छी अपडेट बताई जा रही है कि अठहत्तर लाख पेंशन धारकों को मिलेगा शानदार तोहफा।
पेंशन धारकों की पेंशन की टेंशन आज से होगी खत्म। यहाँ पर पेंशन आखिर अब आपको मिलेगी कितना, मांग करे कि उन्हें सात हज़ार पाँच सौ रुपये के साथ में मिनिमम पेंशन और मेडिकल का साथ में फ़ायदा दिया जाए और डीए भी मिले। तो क्या सरकार इस मांग को पूरा करेगी या फिर आठ हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन लागू होगी या फिर नौ हज़ार रुपये की पेंशन? तो ये पेंशन धारकों के द्वारा काफ़ी लंबे समय से मांग की जा रही है। तो इन तमाम मांगों को लेकर यहाँ पर रात भर अपडेट बताई जा रही है। तो यहाँ पर क्या EPFO ने नया फैसला जारी किया है, सभी पेंशन धारक उनके हक में यहाँ पर अपडेट बताई जा रही है। साथ में आपकी अगस्त माह की पेंशन को लेकर भी अपडेट बताई जा रही है कि अगस्त माह की पेंशन भी जल्द जारी होने वाली है। तो यहाँ पर पेंशन धारक अगर आप भी तो यहाँ पर रात भर ही आपके लिए अपडेट बताई जा रही है कि EPFO ने यहाँ पर क्या higher pension को लेकर फैसले किया है, साथ में EPS पेंशन को लेकर फैसला सुनाया है, जो कि पेंशन धारक है उनके लिए रात भर ही अपडेट होने वाली है। तो वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिएगा। तो यहाँ पर EPS 95 पेंशन धारकों ने अपनी पेंशन की मांगों को लेकर यानी कि बहुत बड़ा मोर्चा खोला है। तो दिल्ली हाईकोर्ट से higher pension की याचिका पर बड़ी खबर मिली है। तो यहाँ पर इस तरह की अपडेट बताई जा रही है कि EPS 95 higher pension को लेकर EPFO के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट ने कानूनी लड़ाई जारी की है। तो इसमें जो यानी कि पेंशन धारक है उनको राहत मिलेगी। तो एफसीआई कर्मियों ने उच्च पेंशन की भी मांग की higher pension को लेकर। तो EPFO ने याचिका को क्लब करने की मांग की है। अगली सुनवाई तेईस अगस्त को होगी। यहाँ पर तेईस अगस्त को आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट जारी होने वाली है higher pension और मिनिमम पेंशन को लेकर। जो पेंशन धारक है काफी लंबे समय से यही इंतजार कर रहे थे कि उनकी मिनिमम पेंशन कब बढ़ेगी और साथ में higher pension का फायदा कब मिलेगा। तो यहाँ पर आपके लिए फाइनल तारीख बताई जा रही है कि तेईस अगस्त को होगी आप सभी की पेंशन को लेकर सुनवाई। तो यानी कि दिल्ली हाईकोर्ट से higher pension की याचिका पर यह बहुत बड़ी खबर मिली है। तो हाईकोर्ट में कानूनी लड़ाई जारी थी, उसमें यहाँ पर आप सभी के लिए इस तरह की अपडेट बताई जा रही है। जो EPFO ने याचिका को क्लब करने की मांग की और अगली सुनवाई जो तेईस अगस्त को होगी, जिस दिन आपको शानदार तोहफा मिलेगा। तो आइए जानते हैं साथ में और आपके लिए क्या अपडेट होने वाली है। तो EPFO के खिलाफ यानी कि पेंशन भोगी ने फिर से खोला मोर्चा। दिल्ली हाईकोर्ट से आई रात भरी खबर। कर्मचारी पेंशन योजना के तहत उच्च पेंशन पर पेंशन को लेकर यानी कि कानूनी लड़ाई तेज फिर से हो गई है। बताते कि कर्मचारी पेंशन संगठन EPFO के खिलाफ कई पेंशन भोगियों ने मोर्चा खोल रखा है, जिनकी यानी कि याचिकाएं दिल्ली हाईकोर्ट में दायर है। तो याचिकाओं का एकीकरण को लेकर भी अपडेट मिली है। तो पेंशन भोगी की तरफ से दायर जो दो याचिकाओं पर EPFO ने यानी कि दोनों मामलों में सुनवाई एक साथ करने के लिए आवेदन किया है, जिसमें कि आपको बता दें कि पेंशन धारकों की आवेदन को लेकर पेंशन धारकों ने EPFO को दिया है। तो यहाँ पर दायर याचिका को EPFO का कहना है कि दोनों याचिकाएं एक ही मामले से संबंधित है, यानी कि जुड़ी हुई है, इसलिए इन्हें क्लब कर दिया जाए। अगली सुनवाई तेईस अगस्त को निर्धारित की गई है। यहाँ पर दोनों केस की सुनवाई एक साथ होने की संभावना है। तो भारतीय खाद्य निगम की याचिकाओं की अगर बात करें तो भारतीय खाद्य निगम एफसीआई ने सेवानिवृत्त कर्मियों ने EPFO के खिलाफ उच्च पेंशन के लिए हाईकोर्ट में भी याचिका दायर की है। Food corporation of India retired federation और एफसीआई रिटायर्ड वेलफेयर एसोसिएशन ने भी याचिकाएँ दायर की हैं। तो यहाँ पर EPS पेंशन और higher pension को लेकर तो EPFO और एफसीआई के बीच ट्रस्ट विवाद चल रहा है, तो जिसमें ट्रस्ट के नियमों और EPFO के नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाया गया है।
तो EPS 95 नियमों का उल्लंघन को अगर बात करें तो कर्मचारी पेंशन योजना का नियम उन्नीस सौ पंचानवे का ग्यारह तीन के तहत बेसिक और डीए का आठ पॉइंट तैंतीस प्रतिशत सैलरी से फंड में जमा होता है इनकी पेंशन फंड में। एफसीआई का कहना है कि तीन दिसंबर 2006 को उन्होंने EPFO को पत्र लिखा था जिसमें उच्च पेंशन के लिए आवेदन किया गया था, लेकिन EPFO ने यह निवेदन स्वीकार नहीं किया गया था। EPFO का तर्क था कि 1 अप्रैल 2004 के बाद से आवेदन लेना बंद कर दिया है, जबकि एफसीआई ने 2006 में आवेदन किया था। तो इस फैसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या आदेश जारी किया है? तो यहाँ पर EPS 95 पर राष्ट्रीय संघर्ष समिति रायपुर के अध्यक्ष अनिल नामदेव ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट से पहले ही EPFO की इस समय सीमा तय करने वाली बात को खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के चार जो यानी कि नवंबर 2022 का जो फैसला है, जिसमें कि अगर बात करें, जिसमें इस तरह की यानी कि 2022 के फैसले में कहा गया कि सभी पात्र कर्मचारियों को हायर पेंशन है वो दिया जाएगा, हायर पेंशन के हकदार होंगे। तो अगर EPFO ने किसी पेंशन को लेकर अगर बात करें हायर पेंशन फॉर्म को रिजेक्ट किया तो उन्हें इसका अधिकार दिया जाए तो कर्मचारी अपने पीएफ फंड से पैसा निकालकर डिफरेंस अमाउंट में जमा कर सकते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने फॉर्मूले के आधार पर हायर पेंशन प्राप्त कर सकते हैं। तो EPFO और एफसीआई में यह मामला फंसा हुआ है हायर पेंशन का। तो EPFO ने दावा किया है कि एफसीआई ने छब्बीस छह की औपचारिकता पूरी नहीं की है, तो जिसमें सैलरी बढ़ने पर EPFO को सूचित करना होता है कि बढ़ी हुई सैलरी आठ पॉइंट तैंतीस प्रतिशत रकम पेंशन फंड में डाली जा रही है। एफसीआई का कहना है कि इसकी कोई आवश्यकता नहीं थी। तो यह मामला उच्च न्यायालय में विचाराधीन है और सभी की नजरें तेईस अगस्त की तारीख पर टिकी हुई है। पेंशन भोगी को उम्मीद है कि उच्च पेंशन से उन्हें न्याय मिलेगा और उनको उच्च पेंशन की मांगे, हायर पेंशन की वो मांग उनकी पूरी होगी। तो इस तरह की आपके लिए इनकी जानकारी उच्च पेंशन यानी कि हायर पेंशन को लेकर जानकारी होने वाली है। तो EPS 95 पेंशन धारक वो काफी लंबे समय से बेसब्री से यही इंतजार कर रहे थे कि उनको हायर पेंशन कब मिलेगी और मिनिमम पेंशन की राशि में कब इजाफा किया जाएगा। तो उच्च पेंशन और आप सभी की मिनिमम पेंशन को लेकर इस तरह की जानकारी होने वाली थी। आपकी मांगे पेंशन धारकों की फिर से तेज हो चुकी है, सरकार भी सक्रिय हो चुकी है पेंशन की प्रमुख मांगों को लेकर। बात करें मेडिकल की सुविधा के दायरे को, यहाँ पर बात करें तो मेडिकल की सुविधा को लेकर भी जानकारी जारी हुई है कि मेडिकल का लाभ आपको मिलेगा। अगर आपकी एज सैंतीस साल से अधिक है और आप बुजुर्ग पेंशन धारक है तो फिर पाँच लाख रुपए तक का मेडिकल इलाज आपको दिया जाएगा। तो सरकार ने यह बहुत बड़ी पहल की है बुजुर्ग लोग हैं उनके लिए। तो यहाँ पर EPS मिनिमम पेंशन आखिर कितना किया जाएगा इसकी कोई आधिकारिक फिलहाल घोषणा नहीं की गई है। तो यहाँ पर जैसे ही आपकी पेंशन से जुड़ी अगली कोई नई ताज़ा अपडेट मिलेगी तो चैनल पर आपको सबसे पहले अपडेट मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आप यानी कि नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दे, आप हमसे जुड़े रहेंगे। इस प्रकार की नई लेटेस्ट ताज़ा पेंशन जुड़ी ताज़ा जानकारी होगी वो सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। तो एक और ऐसी नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए।